Hello friends, my name is Hemant. आज हम SSC CHSL 2019 जो अक्टूबर 2020 में हुआ था उसमें 16 अक्टूबर की सेकंड शिफ्ट सॉल्व करेंगे। पहला क्वेश्चन है, यदि sine theta plus cos theta equal to two है तो sine square theta plus cosec square theta का मान बताना है। तो यहाँ पर अगर आप थीटा की वैल्यू 90 रखते हैं तो ये वन प्लस वन टू हो जाएगा। तो यहाँ भी 90 रखेंगे तो ये वन प्लस वन टू हो जाएगा, इसका आंसर टू हो जाएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो आप इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन डीआई से, इसमें दिया गया निम्न ग्राफ का अध्ययन करें और ग्राफ के आधार पर दिए गए प्रश्न का उत्तर दें। तो इसमें आपको बताना है 45 वर्ष से कम आयु वाले शिक्षकों की संख्या कुल शिक्षकों की संख्या की कितनी प्रतिशत है। तो पैंतालीस पैंतालीस वर्ष से कम आयु वाले कौन से, ये है तीन दो पाँच, पाँच पाँच दस, दस छः सोलह चार बीस, बीस है और टोटल कितने हैं पच्चीस है। तो बीस अपॉन पच्चीस कितना हो जाएगा आपका, इंटू सौ करेंगे तो ये पच्चीस चक्को सौ, बीस चक्को अस्सी, तो ये अस्सी परसेंट आपका आ जाएगा, जो कि आपका थर्ड ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी खिलाड़ी का पंद्रह पारियों का एक निश्चित औसत है, सोलहवीं पारी में वह 120 रन बनाता है जिससे उसका औसत छः रन बढ़ जाता है, नया औसत क्या ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे आप मान लीजिए जो पंद्रह पारियों में वो औसत कितना है, एक्स है, तो सम कितना हो जाएगा पंद्रह पारियों का, फिफ्टीन एक्स हो जाएगा। उसके बाद कह रहा है सोलह पारी में उसका औसत कितना बढ़ जाता है, छः रन बढ़ जाता है, तो यानी कि कितना हो जाता है, एक्स प्लस सिक्स हो जाता है। तो सम कितना हो जाएगा सोलह पारियों का, sixteen into x plus six. तो यहाँ पे आपको सोलह पारियों के सम पता चल गया और पंद्रह पारियों का सम पता चल गया। तो इसने दिया है कि सोलहवीं पारी में 120 रन बनाता है, यानी कि अगर आप सोलह पारियों में से पंद्रह पारियां निकाल देंगे तो आपका 120 डिफरेंस आना चाहिए, यानी कि आप ये कह सकते हैं सोलह x plus six minus fifteen x करेंगे तो आपके पास कितना आएगा, वन ट्वेंटी आएगा। तो इसे सॉल्व करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, सोलह एक्स प्लस सोलह पंचे अस्सी, सोलह छः छियानबे, fifteen x equal to one twenty. यहाँ से आप देखेंगे कि x आपका x equal to कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फोर आ जाएगा। तो अब आपसे पूछा क्या गया, नया औसत ज्ञात कीजिए। तो आपका नया औसत क्या है, x plus six है, तो चौबीस प्लस छः कितना हो जाएगा आपके पास, थर्टी हो जाएगा, जो कि आपका फर्स्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। दिया गया है कि दो की पावर बीस प्लस वन किसी पूर्ण संख्या से पूर्णतः विभाज्य है, निम्न में से कौन सी संख्या उसी संख्या से पूर्णतः विभाज्य होगी। तो यहाँ पे आप टू की पावर बीस प्लस वन को आप क्या मान सकते हैं, टू की पावर बीस को आप एक्स माने तो ये एक्स प्लस वन हो जाता है, ठीक है, एक्स प्लस वन हो जाता है। और इसको आप क्या लिख सकते हैं, टू की पावर बीस का क्यूब प्लस वन, यानी कि आप इसे क्या लिख सकते हैं, x cube plus one cube लिख सकते हैं। तो आपको पता है x cube plus one cube का एक एक फैक्टर होता है एक्स प्लस वन, कैसे, x cube plus one cube को आप क्या लिख सकते हैं, एक्स प्लस वन, इसका फॉर्मूला पता होना चाहिए, x plus x square plus one square minus आपका क्या होता है, ए बी होता है, तो यहाँ पे एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो ये आप लिख सकते हैं इसे, तो ये एक्स प्लस वन इसका एक फैक्टर है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, टू की पावर सिक्सटी प्लस वन हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है सिंप्लीफिकेशन के, तो इसमें सबसे पहले आप क्या सॉल्व करेंगे, मझला ब्रैकेट सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे इसे सॉल्व करेंगे तो आठ माइनस सात होगा, प्लस सात हो जाएगा, ये आठ माइनस एक सात होगा, ठीक है, माइनस सात, ठीक है, माइनस सात, ये आपका सात यहाँ से आ जाएगा आपका माइनस चार प्लस चार हो जाएगा, और इसे सॉल्व करेंगे तो ये कितना हो जाएगा आपका, ये भी प्लस चार है, ठीक है, माइनस, और ये एक सौ इक्कीस यहाँ भागा एक, तो ये एक प्लस ये हो जाएगा, तो चार चार आठ एक नौ हो गया, दस माइनस नौ कितना हो जाएगा आपका, वन हो जाएगा, जो कि आपका सेकेंड ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है two x minus three y इनमें से किसका गुणनखंड फैक्टर है, ठीक है। अगर आपको फैक्टर देखना है तो यहाँ पे आप इस इक्वेशन को क्या लिख सकते हैं, ठीक है, अगर आप देखेंगे ये four x square plus nine y square minus twelve x y plus two x minus three y है, तो इसको आप क्या लिख सकते हैं, इसको आप लिख सकते हैं two x minus three y का होल स्क्वायर, ठीक है, plus two x minus three y, यहाँ से आप two x minus three y common लेंगे तो ये आपका क्या हो जाएगा, two x minus three y plus one हो जाएगा। तो आपने देखा कि two x minus three y इसका एक फैक्टर है, ठीक है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। एक तरीका और है, आप आपको पता है अगर फैक्टर होगा तो इसकी इसकी वैल्यू अगर हम two x minus three y को जीरो लिखेंगे, ठीक है, और ये वैल्यू क्या आ जाएगी, two x equal to three y आ जाएगी, और यहाँ से एक्स अपॉन वाई कितना आ जाएगा, थ्री अपॉन टू। अगर आप थ्री अपॉन टू यहाँ पे रखेंगे इन इक्वेशन में तो ये आपका जीरो आना चाहिए। तो अगर आप इस पर रखते हैं तो ये आपका जीरो आएगा। आपको पता है इस इक्वेशन को हमने क्या लिखा है, ठीक है, इस इक्वेशन को हमने ये लिखा है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर तीन दूनी छः, दो तीन छः रखते तो ये जीरो आ जाएगा और ये भी जीरो आ जाएगा। अगर यहाँ रखेंगे आप थ्री और टू तो ये तो आपका प्लस का है तो ये प्लस का ही आएगा, ये जीरो कभी नहीं आएगा, ठीक है। ये आपका जीरो आ जाएगा, लेकिन बचा हुआ पार्ट जो है ये सारा प्लस का है तो ये भी जीरो नहीं आएगा, और ये भी प्लस प्लस है तो ये भी आपका जीरो नहीं आएगा, ठीक है। तो आपका आंसर ये हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न ग्राफ का अध्ययन करें और ग्राफ के आधार पर दिए गए कथन का उत्तर दें। तो यहाँ पे आपको बताना है शुक्रवार से शनिवार तक उत्पादन में कितने प्रतिशत की गिरावट दर्ज की गई है। तो शुक्रवार से शनिवार तक, फ्राइडे से सैटरडे आप देखेंगे पचास से तीस हुआ है, यानी कि बीस परसेंट की गिरावट। पचास पे तो कितने परसेंट की होगी, पचास दूनी सौ, बीस दूनी चालीस, तो चालीस परसेंट की गिरावट हुई है, जो आपका आंसर है थर्ड।
नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट दिया गया है किसी वर्गाकार पार्क का क्षेत्रफल सोलह x square plus eight x plus one वर्ग इकाई है तो पार्क की लंबाई। तो आपको पता है वर्ग वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, ए स्क्वायर होता है। तो ए स्क्वायर इक्वल टू आपको कितना दिया गया है, सोलह x square plus eight x plus one. तो ये आपका किसका स्क्वायर होता है, a square equal to four x plus one का स्क्वायर लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ए ए कितना हो जाएगा, ए आपका ए हो जाएगा आपका फोर एक्स प्लस वन, ठीक है। तो यही आपकी लंबाई हो जाएगी, ठीक है, फोर एक्स प्लस वन इकाई, थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मोबाइल फ़ोन क्रमशः तीस परसेंट और दस परसेंट की दो क्रमिक छूट देने के बजाय देने के बाद इक्कीस इकतीस पाँच सौ में बेचा जाता है, मोबाइल का अंकित मूल्य ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे आप तीस परसेंट को क्या लिख सकते हैं, तीन बट्टे दस, और दस परसेंट को एक बट्टे दस, ठीक है, ये फ्रैक्शन फॉर्म फॉर्म में। तो मार्क प्राइस पे आपका तीन बट्टे दस का डिस्काउंट है तो मार्क प्राइस का सात बट्टे दस हो जाएगा, और ये एक का डिस्काउंट है तो कितना हो जाएगा, नौ बट्टे दस। तो ये आपका कितने में बेचा जाता है, यहाँ से अगर हम मार्क प्राइस का निकालते तो इकतीस पाँच सौ में बेचा जाता है। तो यहाँ से आप देखेंगे सतनम तिरसठ और तिरसठ से कितनी बार जाएगा, पाँच बार जाएगा, ठीक है, पाँच सौ हो जाएगा, और ये आपका मार्क प्राइस कितना आ जाएगा, पचास हज़ार आ जाएगा, ठीक है, ये आपका फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। दूसरा तरीका ये भी है, आप मान लीजिए कि मार्क प्राइस कितना था, सौ था, ठीक है, उस पर आपका तीस परसेंट का डिस्काउंट दिया तो कितना हो गया आपका, सत्तर का हो गया। फिर उसके बाद आपका दस परसेंट का डिस्काउंट दिया तो दस परसेंट कितना हो जाएगा, सत्तर का सात, तो यहाँ से सिक्सटी थ्री। तो फाइनल जो सेलिंग प्राइस आया आपके अकॉर्डिंग, अगर आपने सौ माना था तो तिरसठ आया, लेकिन इसने तिरसठ की वैल्यू सेलिंग प्राइस कितना दिया गया, तिरसठ की वैल्यू इकतीस पाँच सौ दी गई है, तो एक की वैल्यू कितनी हो जाएगी, इकतीस पाँच सौ अपॉन तिरसठ हो जाएगी। और आपको फिर किसकी निकालनी है, मार्क प्राइस सौ की, तो सौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, पाँच सौ, और ये आपका पचास हज़ार आ जाएगा, ठीक है, जो कि आपका फर्स्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट दिया गया दो रेलगाड़ियां स्टेशन ए और बी जिनके बीच की दूरी 1800 किलोमीटर है से एक साथ क्रमशः 44 किलोमीटर प्रति घंटे और 46 किलोमीटर प्रति घंटे की औसत चाल से एक दूसरे की ओर चलना शुरू करती हैं। वे रेलगाड़ियां कहां पर एक दूसरे को मिलेंगी? तो ये आपको दिया गया, ठीक है, ये ए है, ये बी है, ठीक है, ये आपको 1800 है और यहाँ से जो चल रही है ए से वो 44 है और ये 46 है। तो कहाँ पे मिलेंगे? तो अगर आप निकालेंगे तो 1800 अपॉन चौवालीस प्लस छियालीस कितना हो जाएगा, चार पचास नब्बे। तो यहाँ से आप निकालेंगे तो यहाँ से आप कितना आ जाएगा, टाइम कितना आ जाएगा, नौ दूनी अट्ठारह बीस। तो ये बीस घंटे बाद एक दूसरे से मिलेंगी। तो बीस घंटे बाद अगर बीस ये आपकी स्पीड है और बीस घंटे है तो यहाँ पर ये कितनी डिस्टेंस बाद मिलेंगी, तो बीस चक्को कितना, बीस चार दूनी आठ, आठ सौ अस्सी हो जाएगा। तो ए से जो मिलेंगी यहाँ पे आठ सौ अस्सी किलोमीटर बाद, और यहाँ से जो मिलेंगी यहाँ से आपका कितना नौ सौ बीस किलोमीटर बाद मिलेंगी, ठीक है, बीस इंटू छियालीस करेंगे नौ सौ बीस। तो आप ऑप्शन देखेंगे स्टेशन बी से 880 ये नहीं है, स्टेशन ए से 920 यहाँ से नहीं है, स्टेशन ए से 880, तो स्टेशन ए से 880 तो आंसर आपका थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट दिया गया, दी गई आकृति में पी क्यू आर एस एक चक्रीय चतुर्भुज है। यदि पी क्यू एस आर के समांतर है, पी क्यू एस आर के समांतर है तो कोण पी क्यू आर का माप ज्ञात करें। तो आपको पता है कि अगर पी क्यू एस आर के समांतर है तो ये ट्रेपेजियम बन जाएगा, और सर्किल के अंदर जो ट्रेपेजियम बनता है हमेशा वो कौन सा बनता है, आइसोसेलेस ट्रेपेजियम बनता है। तो आपको पता है ये अगर 110 है तो ये भी आपका कितना होगा, 110 होगा। ठीक है, एक तरीका ये है, नहीं तो दूसरा तरीका आप ये भी देख सकते हैं, अगर ये दोनों पैरेलल है, पैरेलल लाइन है तो आपको पता है, ठीक है, आ, ये पैरेलल लाइन है तो एडजेसेंट एंगल का सम कितना होता है, 180 होता है। तो ये 110 है तो ये आपका कितना हो जाएगा, ये आपका 70 हो जाएगा। तो ये एडजेसेंट एंगल है, ठीक है, एडजेसेंट एंगल ये और ये, ये कितना होता है, 180 होता है। ठीक है, theta one plus theta two, अगर ये एडजेसेंट है, अगर ये पैरेलल लाइन है तो ये 70 है तो ये कितना हो जाएगा आपका, 110 डिग्री हो जाएगा। ठीक है, इसका सम आपका 180 होना चाहिए। तो आपका आंसर कौन सा हो गया, फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। बहुत सारे तरीके हैं इसको करने के, आप ये भी देख सकते हैं कि ये पैरेलल है, अगर ये 70 है तो ये भी आपका, ये भी आपका 70 होगा, तो ये स्ट्रेट लाइन होगी, ये 70 है तो ये आपका कितना हो जाएगा, 110 हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है, निम्न ग्राफ का अध्ययन करें और ग्राफ के आधार पर दिए गए प्रश्न का उत्तर दीजिए। तो इसमें आपको बताना है किस दिन का उत्पादन कुल उत्पादन का एक बट्टे पाँच था। पहले आप कुल उत्पादन निकाल लीजिए। कुल उत्पादन कितना है, पचास तीस अस्सी, अस्सी और चालीस एक सौ बीस, एक सौ बीस और साठ एक सौ अस्सी, दो सौ बीस, दो सौ चालीस, दो सौ पचास, टोटल जो है आपका दो सौ पचास है। अब आपको देखना है कि एक बट्टे पाँच कौन सा है। तो अगर आप पच्चीस रखेंगे तो ये आपका एक बट्टे दस आ जाएगा। ठीक है, टोटल उत्पादन का एक बट्टे पाँच निकालना है, यानी कि ये एक बट्टे पाँच आना चाहिए। तो यहाँ पर अगर आप पच्चीस रखेंगे तो एक बट्टे दस आ जाएगा, तो ये हो नहीं सकता, सॉरी। ठीक है, तो यहाँ पे होगा नहीं है। नेक्स्ट यहाँ पे आप रखेंगे, यहाँ पे मंगलवार का, ठीक है, मंगलवार का चालीस रख के भी नहीं आएगा। उसके बाद शुक्रवार में जाएंगे, ऑप्शन से ऑप्शन देख के आपको रखना है। तो शुक्रवार को आप देखेंगे, शुक्रवार को पचास है, तो यहाँ पे आप पचास रखेंगे तो ये कितना आ जाएगा, पाँच एकम पाँच, पाँच पच्चीस पच्चीस, तो एक बट्टे पाँच आ जा रहा है कुल उत्पादन का। तो आपका आंसर फ्राइडे हो जाएगा, सेकेंड ऑप्शन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट दिया गया है दस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त में पी क्यू और आर एस क्रमशः सोलह सेंटीमीटर और बारह सेंटीमीटर लंबाई वाली दो समांतर जीवाएं हैं। यदि वे केंद्र से विपरीत दो स्थानों पर स्थित है तो जीवाओं के बीच की दूरी ज्ञात करिए। तो ये आपको दिया गया, ठीक है, ये आपकी दो जीवाएं दी गई हैं, पी क्यू और आर एस। ठीक है, इसकी जो लंबाई है वो आपकी सोलह है और ये है आपकी बारह। तो यदि वे केंद्र से दस सेंटीमीटर त्रिज्या है, ठीक है, ये सेंटर मान लीजिए, ये आपकी दस होगी ठीक है, तो सेंटर से आपको क्या निकालना है, इन दोनों जीवाओं के बीच की दूरी। तो ये 10 है तो आपको पता है ये बाइसेक्ट करेगा, ठीक है, 90 डिग्री एंगल होगा, तो ये 16 है तो ये 8 होगा, ये भी 8 होगा, और यहाँ भी आपका सेम ये 6 होगा तो ये भी आपका 6 होगा, तो यहाँ से भी आपकी 10 होगी, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे ये 8 है, ये 10 है, तो ये आपकी लेंथ जो हो जाएगी सेंटर ओ से ये 6 हो जाएगी, ठीक है। दस दशमलव सौ, आठ चौंसठ, सौ में से चौंसठ घटाएंगे छत्तीस आएगा, और ये आपका छः का स्क्वायर होता है, ठीक है। पाइथागोरस तरीका आपको पता होनी चाहिए। तो ये दस है और छः, ये तो आठ हो जाएगा। तो आपको लेंथ कौन सी निकालनी है, तो आपको इन दोनों के बीच की ये डिस्टेंस निकालनी है, तो ये आठ है, ये छः है, तो टोटल कितनी हो जाएगी चौदह, जो कि आपका सेकेंड ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट आपको दिया गया है सलमा कोई वस्तु खरीदती है और फिर इसे 810 में बेचती है तो उसे 10% की हानि होती है, तो 4% का लाभ प्राप्त करने के लिए उसे वस्तु को किस मूल्य पर बेचना होगा, ठीक है। तो आप मान लीजिए सौ रुपये थे, दस परसेंट की हानि हुई तो कितने में बेचा, नब्बे में, ठीक है। तो नब्बे में बेचा, तो नब्बे की वैल्यू आपको कितनी दी गई है, ठीक है, अभी हम देखते हैं, ठीक है। ये पहला केस हो गया। दूसरे केस में उसे चार परसेंट लाभ प्राप्त करना है, यानी कि सौ की वस्तु को कितने में बेचना है, एक सौ चार में बेचना है। तो यानी कि आपको अब एक सौ चार की वैल्यू निकालनी है, तो नब्बे की वैल्यू कितनी दी गई है, आठ सौ दस दी गई है, बोला है उसने, ठीक है। तो नब्बे की वैल्यू आठ सौ दस है, आठ सौ दस है, तो नब्बे की वैल्यू आठ सौ दस है, तो एक की कितनी हो जाएगी, आठ सौ दस अपॉन नब्बे हो जाएगी। और आपको निकालनी कितने की है, एक सौ चार की निकालनी है, तो एक सौ चार से मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो यहाँ से आपका कितना आ जाएगा, नौ नम इक्यासी, और सौ इंटू एक सौ चार कितना हो जाएगा, नौ सौ, नौ चौको छत्तीस, नौ सौ छत्तीस हो जाएगा, ठीक है, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी टैंक का आयतन बहत्तर घन मीटर है, इसमें साठ लीटर प्रति मिनट की दर से पानी भरा जाता है, तो टैंक को भरने में लगने वाला समय ज्ञात कीजिए। तो बहत्तर घन मीटर का मतलब क्या हो गया, एक मीटर क्यूब इक्वल टू कितना होता है, हज़ार लीटर हो गया, ठीक है। तो बहत्तर घन का मतलब कितना हो गया आपका, बहत्तर इंटू हज़ार हो गया, ठीक है। तो अब बोला गया साठ लीटर प्रति मिनट की दर से पानी भरा जाता है, यानी कि एक मिनट में साठ भरा जाता है, तो बहत्तर हज़ार कितने मिनट में भरा जाएगा, साठ से डिवाइड कर लेंगे तो ये कितना आ जाएगा, बारह छक बहत्तर, बारह सौ मिनट आ जाएगा। तो बारह सौ मिनट आ गया। इसको आपको किस में निकालना है, घंटे में निकालना है, तो साठ से डिवाइड कर लीजिए, तो ये आपका कितना आ जाएगा, छः दूनी बारह, बीस, तो बीस घंटे आपका आ जाएगा, जो कि आपका फर्स्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए और बी अकेले किसी दीवार का निर्माण बारह और सोलह दिन में कर सकते हैं। ए से शुरू करके यदि वे बारी बारी से प्रत्येक दिन कार्य करते हैं तो कितने दिनों में दीवार का निर्माण पूरा हो जाएगा। तो ए और बी जो हैं वो कितने बारह और सोलह दिनों में कर सकते हैं, तो यानी कि टोटल वर्क कितना हो जाएगा इनका एलसीएम अड़तालीस, तो बारह चक्कू अड़तालीस, सोलह अड़तालीस। तो आपको पता चल गया एफिशिएंसी क्या है, ए की चार है और बी की कितनी है, तीन है। टोटल वर्क अड़तालीस करना है। तो आपने देखा कि एक दिन में कितना करेंगे, एक दिन में आपका करेंगे नहीं सॉरी, एक दिन में ए चार करेगा और बी तीन करेगा। अब बोला है कि ए से शुरू करके वे अल्टरनेट कार्य करते हैं, यानी कि पहले दिन ए करता है तो दूसरे दिन बी करता है। तो आप कह सकते हैं दो दिनों में ये कितना काम कर लेंगे, आपका चार प्लस तीन सात, तो दो दिनों में सात कर लेंगे। तो उसके बाद आपको अड़तालीस काम करवाना है, तो आपको बताना है कि कितना होगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि अगर अड़तालीस करवाना है, दो दिन में सात यूनिट काम कर रहे हैं, तो अगर इनको छः दिन छः से मल्टीप्लाई करोगे तो सात छः बयालीस, तो यहाँ आपका कितना हो जाएगा छः दूनी बारह, तो यानी कि बारह दिन में ये कितना यूनिट काम कर लेंगे, बयालीस यूनिट कर लेंगे। अब छः यूनिट काम बचा है, तो अब जो आएगा, अब जो आएगा पहले दिन काम करने ए आएगा, तो ए आएगा तो यहाँ पे तेरह दिन हो जाएंगे, एक दिन लगेगा और कितना यूनिट काम हो जाएगा, छियालीस यूनिट काम हो जाएगा। अब कितना यूनिट बचा है, दो यूनिट बचा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका दो यूनिट करने आएगा, तो दो यूनिट बी करने आएगा और ये एक दिन में तीन कर सकता है, तो दो करेगा तो कितना टाइम लगेगा, दो बट्टे तीन लगेगा, और यहाँ पे आपका दो करेगा तो अड़तालीस हो जाएगा, ठीक है। तो आपका कितने दिन लग गए, तेरह सही दो बट्टे तीन दिन लग जाएंगे, जो कि आपका सेकेंड ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है आपका tan A tan four A equal to cot A minus twenty है, तो टेन टू ए का मान ज्ञात कीजिए। तो आपको पता होना चाहिए अगर tan A equal to cot A होता है, कॉट बी होता है, तो यहाँ पे ए प्लस बी कितना होता है, कंडीशन क्या होती है, अगर tan A equal to cot B होगा तो ए प्लस बी नाइन्टी होना चाहिए। तो यहाँ पे tan four A equal to cot B है, तो यहाँ पे four A plus A minus twenty का मान कितना होना चाहिए, नब्बे होना चाहिए। तो इसे सॉल्व करेंगे फाइव ए हो जाएगा, ये आपका एक सौ दस होगा, और यहाँ से ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पाँच दूनी दस, पाँच दूनी दस, बाईस डिग्री, जो कि आपका फर्स्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन सौ बीस की राशि कितनी अवधि में बढ़कर चार सौ पाँच हो जाएगी यदि ब्याज की गणना बारह दशमलव पाँच परसेंट वार्षिक चक्रवृद्धि चक्रवृद्धि के आधार पर की जाती है। तो बारह दशमलव पाँच को आप कितना लिख सकते हैं, एक बट्टे आठ लिख सकते हैं। तो आप देखेंगे कि तीन सौ बीस की राशि है जो चार सौ पाँच हो जा रही है। अगर आप इसे काटेंगे पाँच से तो पाँच छक्का तीस, पाँच चक्को बीस, और ये आपका पाँच अट्ठे चालीस इक्यासी। तो इसका अंडर रूट निकालेंगे तो ये कितना आ रहा है, आठ और नौ। तो अंडर रूट निकालने तो दो बार जाना पड़ रहा है, तो आप कह सकते हैं कि यहाँ पे एक बट्टे आठ ही है, यहाँ भी आठ से नौ ही जाएंगे। तो यहाँ पे आप ये कह सकते हैं कि दो साल के लिए होगा, तो आंसर इसका दो साल के लिए हो जाएगा। ठीक है, अगर आपने पढ़ा होगा तो आपको ईजिली समझ में आ रहा होगा, नहीं तो एक तरीका ये भी है, आपने देखा कि रेट जो है वो आपका कितना है, एक बट्टे आठ है, यानी कि इसको हम बारह दशमलव पाँच परसेंट निकल लिख सकते हैं, और आपकी राशि जो है तीन सौ बीस है। तो आप देखेंगे यहाँ पे फर्स्ट सेकंड ट्री मेथड से कर सकते हैं। तो पहले साल में आपको ब्याज कितना मिलेगा, एक बट्टे आठ, तो आप कहेंगे चालीस मिलेगा। आपको टोटल ब्याज कितना निकालना है, ठीक है, एक्स्ट्रा कितना मिल रहा है, एट्टी फाइव निकल मिल रहा है। तो यहाँ पे पहले साल में आपको चालीस मिलेगा, दूसरे साल में आप तीन सौ बीस का एक बट्टे आठ निकालेंगे तो आपके पास चालीस मिलेगा। फिर उसके बाद आपका चालीस का भी निकालेंगे दूसरे साल में, एक बट्टे आठ पाँच मिलेगा। तो यहाँ से आप देखेंगे कि चालीस चालीस अस्सी पिचासी आपको ब्याज मिल रहा है और पिचासी ही आपको निकालना। तो आपने देखा कितने साल में निकाला आपने, दो साल में निकाला, तो आपका आंसर दो साल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया आठ तेरह छब्बीस और चालीस में से प्रत्येक संख्या में कौन सी संख्या को जोड़ा जाना चाहिए ताकि इस क्रम में प्राप्त संख्या समानुपात में हो। इसको आप ऑप्शन से कर लीजिए। इसमें आपका दिया गया एट अपॉन तेरह प्लस एक्स, इसमें क्या जोड़ा जाए कि ये समानुपात में हो, ठीक है। ये आपका छब्बीस plus x upon fourteen plus x होना चाहिए। तो यहाँ पे आप एक्स की वैल्यू ऑप्शन से करिए, दो रखिए तो यहाँ पे दस और ये पंद्रह आ जाएगा, इक्वल टू दो रखिए तो यहाँ पे अट्ठाईस और ये बयालीस आ जाएगा। तो आप देखेंगे कि ये कितना होता है, पाँच से पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह और इसे करेंगे चौदह दूनी अट्ठाईस, चौथिया बयालीस, तो दो बट्टे तीन, दो बट्टे तीन आ रहा है, तो इसलिए आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन वन, दो आंसर। नेक्स्ट है sine twenty cos seventy plus sine seventy plus cos twenty का मान, तो ये तो सिंपल है, ये आपका फॉर्मूला पता होना चाहिए, sine A cos B plus sine B cos A का फॉर्मूला क्या होता है, साइन ए प्लस बी, ठीक है, ए प्लस बी। तो ए कितना दिया गया ट्वेंटी और बी सेवेंटी दिया गया, तो यहाँ पे आपका साइन नाइन्टी हो जाएगा, तो साइन नाइन्टी इक्वल टू कितना होता है वन, जो कि आपका फर्स्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। यहाँ पे दिया गया दी गई आकृति में ए पी बी सी के अभिलंबवत है, ए पी बी सी के अभिलंबवत है और ए क्यू कोण ए का समद्विभाजक है, बाइसेक्टर है, कोण पी क्यू ए का माप ज्ञात कीजिए। तो आपको पी क्यू ए निकालना है, यानी कि ये एंगल निकालना है। तो आप देखेंगे ये सिक्सटी है, ये थर्टी है, तो ये पूरा कितना हो जाएगा नाइन्टी हो जाएगा। जो ए है, ए क्यू है, ये आपका क्या है अभिलंबवत है, यानी कि बाइसेक्ट करता है, तो ये फोर्टी फाइव है, तो ये वाला एंगल भी कितना हो जाएगा आपका, ये ए क्यू सी में जो ये एंगल है ये भी आपका फोर्टी फाइव हो जाएगा। तो अब आप देखेंगे ए क्यू सी, ठीक है, ट्रायंगल ए क्यू सी देखेंगे और आपको एंगल ये निकालना है, तो ये एंगल क्या है, ये इसका बाह्य कोण है, ठीक है, तो ये आपका क्या हो जाएगा आंतरिक अपोजिट कोणों का सम हो जाएगा। ये 45 है, ये 30 है, तो इसका सम हो जाएगा ये, तो ये 45 प्लस थर्टी कितना हो जाएगा 75, तो इसका मान आपका कितना आ जाएगा 75 आएगा, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है दो टैंकियाँ ए और बी में पानी की मात्रा का अनुपात जो है आपका छः रेशियो पाँच है, ठीक है, छः रेशियो पाँच है। उसके बाद बोला गया टैंक ए में पानी, टैंक ए के पानी की मात्रा में तीस परसेंट की वृद्धि की जाती है, तो इसमें आप तीस परसेंट की वृद्धि करेंगे तो कितना होता है तीस परसेंट, आप देखिए दस परसेंट आपका पॉइंट सिक्स, छः तिया अठारह, वन पॉइंट एट होता है, तो यहाँ पे आपका सेवन पॉइंट एट हो जाएगा, ठीक है, तीस परसेंट की वृद्धि। उसके बाद बोला गया कि टैंक बी के पानी की मात्रा में कितने प्रतिशत वृद्धि की जानी चाहिए कि दोनों टैंकियों में पानी की मात्रा समान हो, तो इस पर आपकी कितनी प्रतिशत वृद्धि की जानी चाहिए पूछा है ताकि मात्रा समान हो। तो यहाँ पे आपका सेवन पॉइंट एट करना है मात्रा, तो यहाँ पे कितने की वृद्धि हुई, टू पॉइंट एट की वृद्धि हुई, तो टू पॉइंट एट कितना प्रतिशत है पाँच का, आप निकालेंगे, ये आपका कितना है पाँच, बीस बार जाएगा और अट्ठाईस दूनी छप्पन परसेंट, तो आपका छप्पन परसेंट इसका आंसर आ जाएगा, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे।
नेक्स्ट दिया गया A X plus B Y, इनमें से किसका गुणनखंड है, फैक्टर है। तो आप देख सकते हैं A X plus B Y को आप क्या लिख सकते हैं, इसका स्क्वायर करेंगे तो आप इसको क्या लिख सकते हैं, A square X square plus B square Y square plus two A B X Y, ठीक है। तो ये लिख सकते हैं। तो आप देखेंगे ये कौन से क्वेश्चन में, ये पहले ऑप्शन में, तो इसका आंसर ये हो जाएगा, ये इसका फैक्टर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट में निकालना आपका निम्न ग्राफ का अध्ययन करें और ग्राफ के आधार पर दिए गए प्रश्न का उत्तर दें। कितने शिक्षकों की आयु 45 वर्ष या उससे अधिक लेकिन 50 वर्ष से कम है। तो आप देखें कि 45 वर्ष ये है, 45 वर्ष और 50 वर्ष से कम जो है ये आपके 5 ही हैं, तो आंसर आपका कितना हो जाएगा, 5 हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी त्रिभुज के कोणों का अनुपात 3 4 8 है, तो यह एक त्रिभुज है, तो आपको पता है, ठीक है। अनुपात क्या है, 3 4 8 है, तो यानी कि ये आपका कितना हो गया, 3 थीटा 4 थीटा मान लीजिए 8 थीटा, ठीक है। तो ये आपका कितना हो जाएगा, 8 4 12 3 15, 15 थीटा की वैल्यू आपके पास 180 है, तो यहाँ से थीटा की वैल्यू कितनी आ गई, पंद्रह कम पंद्रह, और आपका कितना आ जाएगा, पंद्रह दूनी तीस, तो बारह आ गई थीटा की वैल्यू। तो आपके जो कोण आएंगे ये आपका कितना आ जाएगा, बारह अट्ठा छियानबे। आपको पता चल गया एक कोण आपका 90 से ज़्यादा आ गया, तो 90 से ज़्यादा आ जाए तो कौन सा कौन सा कोण होता है वो त्रिभुज, ऑब्ट्यूस एंगल होता है, ठीक है। तो ये आपका कौन सा हो जाएगा, अधिक कोण हो जाएगा, ठीक है। आंसर आपका अधिक कोण हो जाएगा। तो यहीं पर ये वीडियो ख़त्म होती है, यहीं पर सारे क्वेश्चन खत्म होते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो आप इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.